मान लो कि आप शांति से बैठ के आइसक्रीम खा रहे थे और आपकी आइसक्रीम मेल्ट हो गई। बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स मेल्ट होते हैं, आइस मेल्ट होता है, वैक्स मेल्ट होता है, मेटल्स भी मेल्ट होते हैं। जब भी कोई चीज मेल्ट होती है तो उसके अंदर क्या चेंज आता है ये हमें जानना है, वो मेल्ट क्यों हो रही है ये हमें जानना है। वैसे ही पानी की बात करें तो पानी 100 डिग्रीज पे बॉईल होता है, तो जब वो उबलता है, बॉईल होता है, तो वो कन्वर्ट हो जाता है into steam, into water vapour. तो ये कन्वर्जन क्यों हो रहा है ये हमें जानना है। वैसे ही आपने गोला बनते हुए देखा है, गर्मी के सीजन में सब लोग चाट चाट के गोला खाते हैं, काला खट्टा। लेकिन जब ये गोला बनता है तो आइस को पहले क्रश किया जाता है, फिर वो क्रश्ड आइस ग्लास में डाल के उसको प्रेस किया जाता है, फिर जब हम गोला बाहर निकालते हैं तो वो परफेक्ट ग्लास के शेप का हो जाता है। तो वो सारा क्रश्ड आइस चिपक क्यों गया, ये टूटता क्यों नहीं है, ये हमें जानना है। तो यही सारे सवालों का जवाब आपको मिलने वाला है आज के लेक्चर में। Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हम स्टार्ट करने वाले हैं chapter heat from SSC class 10 science 1 का फिफ्थ चैप्टर, जिसका रहेगा आज lecture number 1। And first lecture में हम बात करेंगे Latent Heat क्या होती है एंड Regelation क्या होता है। If you are new to the channel, subscribe करना मत भूलना, शेयर करना वीडियो को एंड लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, Heat एंड टेम्परेचर, ये दोनों वर्ड्स हमें बहुत ज्यादा सिमिलर लगते हैं लेकिन उनमें बहुत बड़ा फर्क है। तो वो फर्क क्या है वो हमें जानना है। देखिए, Heat क्या है? Heat is a form of energy, energy है। तो टेम्परेचर क्या है? Temperature is the degree of hotness और कोल्डनेस ऑफ अ बॉडी। कोई ऑब्जेक्ट कितना गर्म है या कितना ठंडा है ये मुझे उसके टेम्परेचर से पता चलेगा। मान लो कि ये जो ऑब्जेक्ट है, इधर एक ऑब्जेक्ट है, इसका टेम्परेचर है 20 डिग्रीज सेल्सियस, आपको मैंने बता दिया, तो आपको पता चल गया वो कितना गर्म है या कितना ठंडा है। लेकिन टेम्परेचर से आपको इस ऑब्जेक्ट में कितनी Heat है ये नहीं पता चलेगा। टेम्परेचर सिर्फ आपको बताएगा कि वो ऑब्जेक्ट कितना गर्म है या कितना ठंडा है, लेकिन उस ऑब्जेक्ट में कितनी Heat एनर्जी है ये आपको पता चलेगा नहीं। शायद ये कंसेप्ट थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, don't worry, आगे एक कड़क एग्जांपल दूंगा आपको, सारे कंसेप्ट एकदम किस, किस क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। दूसरी बात, Heat एनर्जी है तो उसका यूनिट क्या रहेगा? It is measured in joules, energy का यूनिट जूल्स होता है। एंड टेम्परेचर को हम मेजर करने वाले हैं केल्विन में। अब और भी यूनिट्स होते हैं, सेल्सियस होता है, फ़ारेनहाइट होता है, लेकिन जितने सारे साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स होते हैं या फिर आपके जो न्यूमेरिकल्स हैं वहां पे हम केल्विन का यूज करने वाले हैं। इसलिए सबसे पॉपुलर, सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट कौन सा है? केल्विन है टेम्परेचर का। एंड दूसरी बात, Heat का भी एक और यूनिट होता है कैलोरी, कैलोरी। एंड इस कैलोरी एंड जूल के बीच में एक बहुत ही प्यारा सा छोटा सा रिलेशनशिप है। 1 कैलोरी is equal to 4.18 joules. ये बात याद रखना, आपके टेक्स्ट बुक में, आपके नोटबुक में कहीं कोने कापचे में लिख दो।
न्यूमेरिकल्स जब हम सॉल्व करेंगे तो ये कन्वर्जन के लिए काम आने वाला है। 1 calorie is equal to 4.18 joules and temperature के और भी दो यूनिट थे, सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट। अब सेल्सियस, फ़ारेनहाइट एंड केल्विन, इन तीनों में भी रिलेशनशिप है जिसके बारे में हम आगे जाके बात करने वाले हैं। ठीक है, तो अब एक बहुत ही कड़क आपको एग्जाम्पल बताता हूं। मान लो एक रूम में हम बैठे हैं एंड हमारे पास एक डब्बा है, डब्बे में एक गैस है एंड वो गैस के जो एटम्स हैं वो कंटिन्यूअसली मूव कर रहे हैं। जो डब्बा है उसके वॉल्स के साथ वो लोग टकरा रहे हैं and they are constantly moving. अब एटम अगर मूव हो रहा है तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी होगी, मतलब यहां जितने सारे एटम्स हैं डब्बे में सबके पास कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी है। तो मान लो मैंने सारे एटम्स की काइनेटिक एनर्जी को ऐड किया एंड मुझे टोटल काइनेटिक एनर्जी मिल गई सारे एटम्स की, ठीक है, टोटल काइनेटिक एनर्जी। तो मुझे पता चलेगा कि इस ऑब्जेक्ट में, डब्बे में कितनी हीट है। हीट एनर्जी जो है वो किससे रिलेटेड है? काइनेटिक एनर्जी ऑफ एटम से रिलेटेड है। तो ध्यान से सुनना, heat is a measure of total kinetic energy of all the atoms in that object. ठीक है, सारे एटम्स की जो टोटल काइनेटिक एनर्जी होगी उससे मुझे हीट कितनी है ये पता चलने वाला है, याद रखना ये बात। तो मान लो कि इस डब्बे को नीचे से मैं बर्नर लगाऊंगा एंड गर्म करूंगा। अब मैं बाहर से हीट प्रोवाइड कर रहा हूं तो वो सारे एटम्स हीट को एब्जॉर्ब करेंगे, एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे एंड क्या होगा, उनकी काइनेटिक एनर्जी, उनकी स्पीड बढ़ जाएगी। ठीक है बच्चों, क्या हुआ, हीट एब्जॉर्ब हुई तो एटम्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई एंड वो ऑब्जेक्ट गर्म हो जाएगा, हॉट हो जाएगा। बात समझ रहे हो? जब हम हीट किसी भी चीज को प्रोवाइड करते हैं तो उन उसके एटम्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, या फिर जब कोई चीज ठंडी हो रही है तो उसके एटम्स की काइनेटिक एनर्जी कम हो जाती है। Heat is related to the kinetic energy of atoms, इतना याद रखना। यहां तक कंसेप्ट क्लियर हुआ? तो एक और बात, अब मान लो मेरे पास दो डब्बे हैं, एक बड़ा डब्बा है और एक छोटा डब्बा है, एंड दोनों डब्बों में मैंने सेम गैस भरी हुई है, ठीक है, और गैस के एटम्स हैं वो मूव कर रहे हैं, उनके पास कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी है। अब एक बात बताना, सेम गैस है दोनों में, तो क्या दोनों डब्बों का टेम्परेचर सेम हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। पहले वाले डब्बे का टेम्परेचर मान लो 30 है एंड दूसरे वाले डब्बे का भी टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस है। सेम गैस है दोनों डब्बों में एंड दोनों डब्बों का टेम्परेचर सेम है, लेकिन क्या दोनों डब्बों में हीट एनर्जी भी सेम है? सोचना जरा, पॉज करके दिमाग लगाना, समझा? देखो, पहले वाले डब्बे में ज्यादा एटम्स है, डब्बा बड़ा है तो एटम्स ज्यादा है तो टोटल काइनेटिक एनर्जी वहां ज्यादा होगी, तो मतलब there is more kinetic energy in the first box, मतलब वहां पे ज्यादा हीट है in the first box. Temperature भले सेम है लेकिन पहले वाले डब्बे में ज्यादा काइनेटिक एनर्जी है तो वहां पे ज्यादा हीट होगी, एंड दूसरे वाले डब्बे में एटम्स कम है तो वहां पे there will be less kinetic energy, less total kinetic energy, and वहां पे रहेगी लेस हीट।
तो टेम्परेचर क्या बताता है? सिर्फ कितना गर्म है या कितना ठंडा। टेम्परेचर से आपको उस ऑब्जेक्ट की हीट पता नहीं चलती। हीट किस पे डिपेंड करती है? Total kinetic energy of all the atoms. I hope यहां तक की बात समझ में आ गई है। तो चलिए ये हो गया सारा बेसिक्स, अब थोड़ा आगे जाते हैं। अब Latent Heat क्या होती है ये समझने के लिए हमें एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। तो मान लो स्टैंड लगाया, स्टैंड के ऊपर रखा एक बीकर। अब इस बीकर में ऊपर से डाला एक थर्मोमीटर जो दूसरे स्टैंड से कनेक्टेड है, एंड बीकर में हमने भर दिए बहुत सारे आइस क्यूब्स। नीचे से मैंने लगाया बर्नर, बर्नर से निकलेगी आग, आग से मिलेगी हीट। ठीक है, ये सेटअप तो समझ गया। अब यहां पे जब मैं आइस को हीट करूंगा तो आइस मेल्ट होगा, पानी बनेगा, फिर वो पानी बॉईल होगा। तो ये जो भी चेंजेस होने वाले हैं मेल्टिंग का, बॉइलिंग का, ये सब चेंज हम एक ग्राफ के ऊपर प्लॉट करेंगे। अब आपको पता है ग्राफ में होती है X axis and Y axis, यहां पे भी है। एक्स एक्सिस के ऊपर हम बात करेंगे टाइम की इन मिनट्स। तो आपको सारे मिनट दिख रहे हैं, दो, चार, छह, आठ, दस, ग्यारह, बारह, जो भी है। तो आपको एक्स एक्सिस पे पूरा टाइम दिख रहा है मिनट्स में, एंड वाई एक्सिस पे हम बात करेंगे टेम्परेचर की इन डिग्रीज सेल्सियस। सिंपल सा ग्राफ बनाने का है, एक्स पे टाइम, वाई पे टेम्परेचर। अभी ध्यान से सुनो, आइस का इनिशियल टेम्परेचर स्टार्टिंग में जीरो डिग्रीज के नीचे रहेगा। मान लो कि आइस का टेम्परेचर माइनस टेन के आसपास है, कितना? माइनस टेन, ठीक है। तो मैं अभी उसको गर्म करना स्टार्ट करूंगा, बर्नर चालू कर दिया, आग लगाई मैंने, हीट प्रोवाइड करना चालू किया। तो पहले आइस का टेम्परेचर बढ़ेगा, माइनस टेन से वो धीरे धीरे ऊपर आने लगेगा। अभी थर्मोमीटर पे भी ध्यान देना एंड ग्राफ पे भी ध्यान देना क्या होने वाला है। टेम्परेचर बढ़ रहा है धीरे धीरे धीरे, देखो थर्मोमीटर में वो जीरो तक पहुंचा, एंड ग्राफ पे भी देखना टेम्परेचर ऊपर आया है। वाई एक्सिस पे देखो माइनस टेन से वो जीरो पहुंचा, एंड एक्स एक्सिस पे आपको टाइम पता चलेगा कितना टाइम लगा, दो मिनट लगे। माइनस टेन से जीरो डिग्री पे आने के लिए कितना टाइम लगा, दो मिनट लगे। एंड उस पॉइंट को एक्स एक्सिस पे मैं बोलूंगा पॉइंट ए। अब मुझे बताओ आइस का टेम्परेचर जीरो डिग्रीज है, आपको पता है आइस जीरो डिग्रीज पे मेल्ट होता है, तो यहां पे आइस मेल्ट होने लगे। चलो मेल्ट करते हैं। तो आइस के क्यूब्स धीरे धीरे छोटे हो गए, पानी बन गए, फिर वो और छोटे छोटे होते जाएंगे, पानी बनेगा एंड कंप्लीटली आइस मेल्ट होके पूरा पानी बन जाएगा। लेकिन आप गौर फरमाना, यहां पे टेम्परेचर बढ़ा नहीं। एक बात बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना एंड मेरे साथ रिपीट करना, जब तक पूरा आइस मेल्ट नहीं होता, जब तक पूरा आइस कंप्लीटली मेल्ट नहीं होता है, टेम्परेचर जीरो डिग्रीज ही रहेगा। पूरा का पूरा आइस जीरो डिग्रीज पे ही मेल्ट हो जाएगा, उसके बाद टेम्परेचर बढ़ेगा।
Are you understanding? तो इतनी सारी जो हीट हमने प्रोवाइड की वो कहां गई? आइस मेल्ट तो हुआ लेकिन टेम्परेचर नहीं बढ़ा ना, जीरो पे ही था, पूरा आइस जीरो पे मेल्ट हुआ। तो इतनी सारी हीट हमने जो प्रोवाइड की वो हीट एनर्जी किधर गई, पता लगाओ। अब आपको एक स्टोरी बताता हूं, ध्यान से सुनना। ये है वाटर मॉलिक्यूल H2O, दिख रहा है दो हाइड्रोजन है, बीच में ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन थोड़ा सा नेगेटिव होता है, स्लाइटली नेगेटिव चार्ज होता है उसके ऊपर, एंड हाइड्रोजन के ऊपर थोड़ा सा पॉजिटिव चार्ज होता है, दोनों हाइड्रोजन के ऊपर, ठीक है। Oxygen slightly negative, hydrogen slightly positive. तो आइस का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें वाटर मॉलिक्यूल्स किस तरह से अरेंज्ड होते हैं, ध्यान से देखना। ये एक वाटर मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन पे थोड़ा सा पॉजिटिव चार्ज है, तो क्या ये हाइड्रोजन दूसरे वाटर मॉलिक्यूल के ऑक्सीजन को अट्रैक्ट कर सकता है कुछ ऐसे? ठीक है, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है, पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, तो इस तरह से हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन के बीच में एक हल्का सा वीक बॉन्ड बनेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। इसको हम बोलते हैं hydrogen bond. Hydrogen bond is a weak force. तो कुछ इसी तरह से ये दूसरे वाटर मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन किसी तीसरे वाटर मॉलिक्यूल के ऑक्सीजन को अट्रैक्ट कर सकता है। फिर ये चेन बनते जाएगी ना, एक हाइड्रोजन दूसरे ऑक्सीजन से कनेक्टेड है, फिर उसका हाइड्रोजन दूसरे ऑक्सीजन से कनेक्टेड है, एंड इस तरह से ये एक हेक्सागोनल स्ट्रक्चर बन जाता है। बर्फ की हम बात करें तो बर्फ के अंदर, आइस के अंदर जितने सारे वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो इस तरह से हेक्सागोनल शेप्स में अरेंज्ड होते हैं। और भी बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल्स होंगे यहाँ पे। Are you understanding? यहां पे ये वाटर मॉलिक्यूल्स हिल नहीं सकते, ये लोग थोड़ा थोड़ा वाइब्रेट होते हैं, इनके पास थोड़ी थोड़ी काइनेटिक एनर्जी है, लेकिन ये लोग हिल नहीं पाते, they are not free to move. अभी हमने पानी जो आइस है उसको मैंने गर्म किया, मैंने हीट प्रोवाइड की, तो ये मॉलिक्यूल्स तेज हिलने लगेंगे, इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। फिर एक पॉइंट के बाद इनके पास इतनी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी कि इनके बीच का जो बॉन्ड है वो बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, एंड जो स्ट्रक्चर था वो स्ट्रक्चर ब्रेक हो जाएगा, एंड सारे वाटर मॉलिक्यूल्स फ्री हो जाएंगे टू मूव। इस पॉइंट पे आइस मेल्ट हो जाएगा एंड बन जाएगा लिक्विड वाटर। तो आपको बात याद ये, याद ये रखनी है कि जो सॉलिड आइस था उसके अंदर सारे वाटर मॉलिक्यूल्स कनेक्टेड थे इन अ हेक्सागोनल शेप, एंड वो लोग हिल नहीं पाते थे, लेकिन जैसे ही वो मेल्ट होता है, बॉन्ड ब्रेक हो जाते हैं, तो water molecules are free to move and solid बन जाता है लिक्विड। तो जितनी सारी हीट हमने प्रोवाइड की वो हीट कहां गई? बॉन्ड ब्रेक करने के लिए, वाटर मॉलिक्यूल के बीच का बॉन्ड ब्रेक करने के लिए गई।
आई होप बात समझ में आ रही है। तो हमने यहां तक क्या ऑब्जर्व किया, आइस कंप्लीटली मेल्ट हो जाता है at a constant temperature that is 0 degree Celsius. तो उसको मेल्ट होने के लिए कितना टाइम लगा? एक्स एक्सिस पे देखिए, पॉइंट ए से लेके पॉइंट बी कांस्टेंट टेम्परेचर पे 0 डिग्रीज पे आइस पूरी तरह मेल्ट हो जा रहा है। एंड उसको कितना टाइम लगा? 2 मिनट से लेके 6 मिनट, 4 मिनट लगे। ठीक है, हमारा पूरा आइस मेल्ट हो चुका है 0 डिग्रीज पे। अब हम अगर पानी को हीट करते रहें तो अब उसका टेम्परेचर बढ़ेगा। देखिए बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। थर्मोमीटर में भी देखिए हम पहुंच जाते हैं at point C. Point C is at 100 degree Celsius. Graph में देखना, थर्मोमीटर में भी दिख रहा है। आपको पता है 100 डिग्रीज पे पानी पूरी तरह बॉइल होने वाला है। देखो वहां पे बॉइलिंग स्टार्ट हो गई है। अब आप ही बताना, जब तक पूरा पानी बॉइल होके वेपर नहीं बन जाता, स्टीम नहीं बन जाता, तब तक पानी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा एट 100 डिग्री सेल्सियस। देखिए बीकर में पूरा पानी बॉइल होके वेपर बन गया, खत्म हो गया पूरा पानी। एंड तब तक हमारी ग्राफ की जो लाइन है वो एकदम स्ट्रेट दिखने वाली है। पॉइंट सी से लेके पॉइंट डी तक कांस्टेंट टेम्परेचर पे पूरा पानी बॉइल हो गया। अब जो भी हीट हमने प्रोवाइड की वो हीट कहां जाएगी? वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो भी बचा हुआ हाइड्रोजन बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाएगा। वाटर मॉलिक्यूल्स एकदम फ्री हो जाएंगे एंड उनके पास बहुत सारी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। इतनी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी कि वो लिक्विड से लेके सीधा गैसियस स्टेट में चले जाएंगे, एकदम फ्री स्टेट में चले जाएंगे। Are you understanding? Point C से लेके पॉइंट डी क्या पता चलता है? Boiling of water conversion to steam at a constant temperature. तो सी टू डी के बीच में हमें बॉइलिंग वाटर भी दिखेगा एंड उसमें से वेपर बाहर आता हुआ दिखने वाला है। आई होप ग्राफ समझ में आ गया है। तो अब आते हैं पूरे एक्सपेरिमेंट के कंक्लूजन पे। हमें दो बातें यहां पे सीखनी है। देखिए पॉइंट ए से लेके पॉइंट बी हमने क्या ऑब्जर्व किया? आइस मेल्ट हुआ at a constant temperature of 0 degree Celsius. जो भी हीट हमने प्रोवाइड की ए बी पे, वो हीट आइस ने एब्जॉर्ब कर ली बॉन्ड ब्रेक करने के लिए। तो ध्यान से सुनना, the heat energy absorbed by the ice at a constant temperature during transformation from solid state to liquid state. Ice solid था, सॉलिड से लिक्विड बनने के लिए उसने हीट एब्जॉर्ब की बॉन्ड ब्रेक करने के लिए। उस हीट को हम बोलते हैं latent heat of fusion. Fusion मतलब मेल्टिंग। सिंपल भाषा में जितनी सारी हीट आइस ने एब्जॉर्ब कर ली बॉन्ड ब्रेक करने के लिए, उस हीट को बोलेंगे latent heat of fusion. एकदम सिंपल। आई होप समझ में आ रहा है। एक और बात अभी ध्यान से सुनना, The amount of heat energy absorbed at a constant temperature, same point, same point, amount of heat absorbed at constant temperature by unit mass of solid. Unit mass of solid मतलब क्या, मान लो 1 ग्राम या फिर 1 केजी, यूनिट मतलब 1। The amount of heat absorbed at constant temperature by unit mass of solid to convert into liquid is called as specific latent heat of fusion. सिर्फ latent heat की बात करें तो वो किसी भी, किसी भी अमाउंट के लिए हो सकता है। स्पेसिफिक Latent Heat की बात करूं तो वो स्पेसिफिकली 1 ग्राम या फिर 1 केजी के लिए बात होगी, यूनिट मास ऑफ सॉलिड के लिए। एग्जांपल देता हूं, अगर हम वाटर की बात करें तो वाटर का specific latent heat of fusion है 333 किलो जूल्स पर केजी। मतलब ध्यान से सुनो, 1 केजी आइस है मेरे पास, 1 किलो आइस, उस 1 केजी आइस को कंप्लीटली मेल्ट करने के लिए मुझे कितनी हीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी, 333 किलो जूल्स। समझ रहे हो, इसको बोलते हैं specific latent heat of fusion for 1 KG, 333 kilo joules per KG. तो वैसे ही अगर हम कैलोरीज में बात करें तो 80 कैलोरीज पर ग्राम, 1 ग्राम ऑफ आइस, हम्म, आइस का कितना ग्राम है, 1 ग्राम, उसको मुझे कंप्लीटली मेल्ट करना है तो मुझे 80 कैलोरीज हीट प्रोवाइड करना पड़ेगा। इसको बोलते हैं specific latent heat of fusion. Are you understanding? Simple भाषा में Latent Heat of Fusion क्या है, हीट एनर्जी जो अब्जॉर्ब हो गई टू ब्रेक द बॉन्ड्स, इसको बोलते हैं Latent Heat of Fusion. एकदम क्लियर है, ठीक है। फिर बात करते हैं पॉइंट सी से लेके पॉइंट डी, उसमें क्या हुआ, हीट एनर्जी एब्जॉर्ब हो गई at a constant temperature to convert liquid water into gas, तो वही हो गई बात। The heat energy absorbed at a constant temperature during transformation of liquid into gas, liquid से गैस बनाने के लिए जितनी हीट हमने दी उस हीट को बोलेंगे Latent Heat of Vapourization. वहां पे ए बी में क्या हो रहा था, Latent Heat of Fusion था, इधर क्या है सी डी में Latent Heat of Vapourization. Simple सी बात है। तो अब specific latent heat of Vapourization क्या होगा आप ही बताओ। The amount of heat energy absorbed at constant temperature by unit mass of liquid, 1 gram liquid हो सकता है या फिर 1 केजी लिक्विड हो सकता है, to convert into gaseous phase, that heat will be called as specific latent heat of Vapourization. तो वही बात करते हैं पानी की, लिक्विड वाटर की, 2256, 2256 किलो जूल्स पर केजी। 1 किलो पानी है मेरे पास, तपेले में 1 किलो पानी है, उसको मेरे को स्टीम बनाना है तो मुझे कितनी हीट देनी पड़ेगी, 2256 kilo joules per KG. Are you understanding? Calories में बात करें 540 कैलोरीज पर ग्राम। एक ग्राम पानी को वेपर बनाने के लिए 540 कैलोरीज देना पड़ेगा। यह है specific latent heat of Vapourization. I hope ये चारों डेफिनेशंस एकदम क्लियर हुए हैं, समझ में आए हैं, ज्यादा डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है। Heat energy absorbed to break the bonds is latent heat. ठीक है, इनको लिख लो कहीं पे, रिपीट कर लो, अगर डाउट आता है तो कमेंट में डालना। I tried my best to explain. चलिए थोड़ा आगे जाते हैं, बात करेंगे एक बहुत ही ज्यादा ऑसम कंसेप्ट की, जिसके बिना आपका बर्फ का जो गोला है चाट चाट के खाते हो वो बर्फ का गोला बन नहीं सकता। तो वो कंसेप्ट समझने के लिए हमने एक टेबल लगाया है। टेबल के ऊपर हमने रखा है आइस का, बर्फ का एक बड़ा सा स्लैब, एक रेक्टेंगल पीस रखा हुआ है आइस का। अब साइंस क्या बोलता है, आइस कन्वर्ट्स टू लिक्विड, ठीक है, ड्यू टू अप्लाइड प्रेशर। मतलब आप अगर इस आइस के ऊपर प्रेशर लगाओगे तो ये मेल्ट होगा। लगा के देखते हैं प्रेशर। मैंने एक बड़ी सी वायर ली हुई है एंड वायर के दोनों एंड पे मैंने बड़े-बड़े वेट्स लगाए, वेट, एंड उस वायर को आइस के ऊपर रख दिया। तो अब आप ही बताओ, ये वायर आइस के ऊपर थोड़ा प्रेशर डालेगा तो क्या होगा, वायर के नीचे का जो आइस है वो मेल्ट होगा एंड ये वायर आइस के अंदर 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 घुसते जाएगा, कुछ ऐसे। यहां तक बात समझ में आ गई। ऊपर से हमने प्रेशर लगाया, वायर का प्रेशर आया तो आइस मेल्ट हुआ एंड वायर आइस के अंदर घुस गई, ठीक है। फिर साइंस क्या बोलता है, that liquid will reconvert to ice as the pressure is removed. अब आप देखो वायर जो है वो आइस के बीच में है, मतलब वायर के ऊपर प्रेशर नहीं आ रहा है, तो वायर के ऊपर का जो भी आइस मेल्ट हुआ था वो वापस फ्रीज होके सॉलिड बन जाएगा। आर यू अंडरस्टैंडिंग? नहीं समझे? वायर का प्रेशर आया तो वो मेल्ट हुआ, वायर आइस के अंदर चला गया तो वायर के ऊपर जो भी पार्ट मेल्ट हुआ है वो वापस सॉलिड हो जाएगा बिकॉज वहां का प्रेशर हट चुका है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रीजेलेशन। रीजेलेशन। तो अब आगे क्या होगा देखिए, जो वायर है वो पूरा आइस के आर पार चला जाएगा एंड नीचे से बाहर आ जाएगा। वायर को हटा दो, आइस का जो स्लैब है वो टूटने वाला नहीं है बिकॉज जो भी आइस मेल्ट हुआ वो वापस फ्रीज हो जाएगा। इसके ऊपर आप चाहिए तो वजन रख के भी देख लो, आइस का स्लैब टूटने वाला नहीं है। तो यहां पे हुआ क्या देखिए, the melting point of ice becomes lower than zero degree Celsius due to pressure. तो आपने जैसे ही प्रेशर उसके ऊपर लगाया, आइस का मेल्टिंग पॉइंट जीरो डिग्री के नीचे चला जाता है। तो मतलब क्या हुआ, this means that below zero degree Celsius the ice gets converted into water. मतलब मान लो कि आपका जो आइस है उसका टेम्परेचर माइनस टेन डिग्रीज था, कितना था, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस, फिर भी अगर आप वायर लेके प्रेशर लगाओगे ना वो मेल्ट होगा।
Ice will melt below zero degree Celsius because of the pressure. And जैसे ही वायर आप हटा दोगे, प्रेशर हटा दोगे, as soon as the pressure is removed the melting point is restored to zero degree Celsius. मतलब जितना भी आइस मेल्ट हुआ वो इमीडिएटली फ्रीज होके वापस सॉलिड बन जाएगा। समझ रहे हो? प्रेशर लगाया मेल्ट हुआ, प्रेशर हटा दिया वापस फ्रीज हो जाएगा। क्या बोलते हैं इसको? रीजेलेशन। विश्वास नहीं हो रहा है तो ये एक्सपेरिमेंट ही देख लो। आइस के अंदर से काफी एविडेंटली आपको दिखेगा, आइस के अंदर से वायर पास हो रही है, पास हो रही है, पास हो रही है, पास हो रही है, आर पार चली जाएगी, लेकिन वो आइस ब्रेक नहीं होगा, टूटेगा नहीं। क्यों? प्रेशर आया तो मेल्ट हुआ, जैसे ही प्रेशर हट गया वापस फ्रीज हो गया, रीजलेशन। इसी कंसेप्ट पे आप बर्फ का गोला बनते हुए देख सकते हो। क्रश्ड आइस है, उस क्रश्ड आइस को ग्लास के अंदर भरा एंड दबाया, प्रेशर लगाया। प्रेशर लगाओगे तो थोड़ा आइस मेल्ट होगा एंड जैसे ही प्रेशर हटा दोगे वो वापस फ्रीज हो जाएगा। गोले को बाहर निकालो तो परफेक्ट ग्लास के शेप में बाहर आएगा। Are you understanding? तो इस प्रकार से होता है रीजलेशन। तो यहां होती है हमारी सारी latent heat and regelation की बातें समाप्त। आई होप आपको लेक्चर बहुत ही क्लियरली समझा है, क्रिस्टल क्लियर कोशिश तो पूरी की गई है समझाने की। अगर आपको मजा आया तो लाइक करना, शेयर करना वीडियो को एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को। And as usual thank you for watching.